आज जीकर की पावन धरापर इस एतियासिक संख्या में आपने पहुँच कर एक समाचार राजिस्तान के परिवर्तन में देड़े का काम किया है कि राजिस्तान विधानसभा का ताड़ा जेजेपी की चापी खोलने का काम करेगी मैं आज आपको बोलना चाहूँगा राजिस्तान परिवर्तन चाहता है और उस परिवर्तन को कैसे हम आगे लेकर बढ़ेंगे उसको मजबूती के साथ संख्याबल के साथ विधान तबा तक कैसे पहुचेंगे ये आज से एक-एक कारेकरता का काम है मैं तो ये बोलना चाहूँगा कि राजिस्तान में करेंगे कमाल देखना ये कमाल आप इसी साल देखना हर कारेकरता में देखना डॉक्टर जे सिंग चोटाला को और उबीद्वार में चोधरी देविलाल देखना चोधरी देविलाल अमर रहे साथियो एक परिवर्तन हमें लाना है और उस परिवर्तन की नीवाज आम मजबूती से रखने का काम कर रहे हैं बहुत से साथी बदलाव की बात करते हैं मैं तो आपको बताना चाहूँगा राजिस्तान में गूंकर इस कॉंग्रेस सरकार ने किस तरह राजिस्तान को लूटा है, पीटा है किस तरीके से युवा के भविश्य के साथ खिलवाड किया है आज उसके अंदर हमें बदलाव चाहिए और मैं यह आपको बताड़ा चाहूँगा मैं कल राजिस्तान में गलोट साथ के करेवे परिवर्तनों की लिस्ट देख रहा था तो उस परिवर्तन में एक आया कि हजारो करोड रुपया गुलाबी रंके इस्तियारों में लगा दिया अकबार यह ओडिंग साइट भर दिये और लिखा वाथा मिशन 2030 साथियों तीस तो गड़ा दूर है इस बार तो हम मिलकर तेईस में गेरने का काम करेंगे आज राजस्तान में अपराद इतना है पूरे देश भर के अंदर पिछले दिनों हमने देखा कि किस तरीके से महिलाओं के साथ बरबता राजस्तान की धरापर देखड़े को मिली यहाँ यूवा के नाम पर कैसे बाबू पैसा लूट रहे है एक स्कीम चलाए गई यूवा स्कॉलर्शिप स्कीम उस स्कीम के अंदर पचास यूवाओं को विदेश पढ़ने को बेजा गया और पचास यूवाओं में अर्तारिस यूवा किसी ना किसी अधिकारी के बच्चे थे साथियो आज माइनिंग माफिया राजस्तान का इतना हावी है कि राजस्तान के रेवेन्यू को तो लूटा जा रहा है बर इनका भै भी निकल गया आम जैन को भी गाड़ी से रोंदने का काम किया जाता है साथियो पेपर लीग की जब बात आती है राजस्तान के अंदर 13 महीनों में गहलोज सरकार ने 17 पेपर लीग करवाने का काम किया और उस पेपर को कैंसल नहीं किया अपने तुनिंदे चाहएवे लोगों को नौकरी पे बठाया और ये रिकॉर्ड में आया कि एक सब डिविजन से 200 सब इस्पेक्टर लगे एक ब्लोक से 100 लगे और एक घर से 3 लगाने का काम किया इस तरह का ब्रश्टाचार अब राजिस्तान की जंता सेड़े का काम नहीं करेगी और साथियों इसलिए आप से आगरे करूँगा कि अब मुहीम बनाकर घर घर जाकर ज्याजा से ज्याजा साथियों तक चौधरी देविलाल की उस सोच को दुबारा पोचाने का काम करो मजबूती देने का काम करो कि राजिस्तान के परिवर्तन की नीव जन्ना एक जन्ता पार्टी के चापी उस ताड़ा विधान सभा को खोल कर रखने का काम करें जज़ेपी पार्टी जिन्दा बाद ज़ेजेपी पार्टी जिन्दा बाद साथियों मैं तो एक किसी साथी ने लिखकर चंद लाईने भेजी वो आप तक पढ़ना चाहूंगा स्वर्गे चोधरी देविलाल जी के बारे में थी कि प्रधान मंत्री नहीं उन्हें ताव कहलवाना पसंथा काजू पुस्ते पिस्ते नहीं उनको मतीरे खाना पसंथा ड्रोएंग रूम की राजनिती नहीं उन्हें चार पाई पे सोजाना पसंथा युवाओं को कारे करता नहीं नेता बनाना पसंथा जाती धरम गरीब अमीर का बेज मिटाना पसंथा उन्हें सरकार को गाउं तक लाना पसंथा राजिस्तान को भी वो इतना प्यार करते थे जितना उन्हें हर्याना पसंद था चादरी देविला लबर रहे साथियो मैं तो एक चीज कह सकता हूँ चार साल होने को होगे हर्याना परदेश की सरकार में आपकी पार्टी की इस्तेदारी को और यारी प्यारी इस्तेदारियों में पूछो तो पता चलेगा कैसे हर्याना में बदलाव आया आजी के देन पिछले साल जादरी की धरापर चोधरी देविलाल जी का हमने स्टैच्चू लगाया समान दिवस बनाया और एक घोषना डॉक्टर जे सिंग चोटाला जी ने करी थी और वो घोषना थी कि एक सो नोवे जनम दिवस पर पार्टी एक सो नो डिजिटल लाइबरेरी स्तापित करने का काम करेगी और आज मैं खुशी के साथ कह सकता हूँ कि हमने 123 डिजिटल लाइबरेरी हरियाना के अंदर और तीन राजिस्तान के अंदर स्तापित करने का काम किया है और राजिस्तान के अंदर ये संकल्प हम लेकर गए थे और आज इस मन्द से आप सबसे भी आगरेक करूंगा कि ये संकल्प लेकर जाओ कि ग्रामी इनांचल में सिख्षा को बढ़ावा देने के लिए अब राजिस्तान के अंदर भी इस मुहीम को आगे लेकर बढ़ेंगे कि जहां देवाले वहां पुस्तकाले जहां देवाले जहां देवाले साथियो और मैंने फर्क देखा है हमने नोखा कि पावन धरापर चौदरी देविलाल जी के नाम पर डिजिटल लाइबरेरी बनाई और उस डिजिटल लाइबरेरी से पढ़ने वाडे तीन बच्चे पिछे मास्टर लगे खरनाल वीर तेजा जी की पावन धरापर डिजिटल लाइबरेरी बनाई और खरनाल की पावन धरापर आज दो बच्चों को नोकरी का अफसर मिला और इस मुहीम को आप विश्वास के साथ रखना जिस दिन राजिस्तान में सरकार में आपकी इस्सेदारी होगी उस दिन राजिस्तान के हर गाओं पंचायत तक डिजिटल लाइबरेरी की मुहीम को मजबूती से हम ले जाने का काम करेंगे साथियो यूवा बविशे इस देश का यूवा परिवर्तन की डोर उस यूवा को ससक्त बनाने के लिए हम एक मुहीम लेकर आगे बड़े थे कि रोजगार मेरा अधिकार उस रोजगार मेरा अधिकार में अरियाना इकलोता राज्ये बना जिसने हर प्राइवेट सेक्टर की नोकरी हो चाहे कंपरी हो ट्रस्ट हो सोसाइटी हो पार्टनर्शिप कंपरी हो हर एक के अंदर 55% अर्याना के निवासियों के लिए हमने अरक्षन बनाने का नोकरियों में काम किया और ये विश्वास के साथ कह देता हूँ जिस दिन राजस्तान विदानसभा का तारा खुलेगा राजस्तान की नोकरियों में भी राजस्तान के युवाओं का 55% अधिकार में लाने का काम करेगा तुश्यान चटाला जिन्दाबात तुश्यान तुमांगे बढ़ो साथियो हमने हर्याना में एक और परिवर्तर लाने का काम किया कि आज हमारे युवाउ को विदेश में नोकरियों के अफसर मिलते हैं मगर उस अफसर के लिए कोई भी कोई विभाग नहीं बनाया जाता सरकार बनने के बाद दर्याना में हमने एक विभाग बनाया फोरण कॉर्परेशन डिपार्टमेंट और उसके माध्यम से जितने हमारे यहां दूतावास है उनसे संपर्क करकर युवाउ की स्किलिंग बढ़वाई और स्किलिंग बढ़वाकर उनको युवाउं को अमबैसीज के माध्यम से रोजगार के अच्छे अफसर विदेशों में मिले यह संपर्क बनाने का काम किया और मैं आज कहना चाहूंगा कि जिस दिन राजिस्तान के दानसवा में आपकी इस्सेदारी होगी फोरण कॉर्परेशन डिपार्टमेंट राजिस्तान के युवाउं के लिए भी हम सरकार में बनाने का काम करेंगे साथियो मैलाओ के लिए शीला ब्यान जी आँ है इनकी टीम ने एक मुहीम चलाई कि हमने मैलाओ को पंचायती राज में इस्सेदारी देनी है अर्याडा पर्देश में हमने कानूनी प्रदान करकर हर दूसरी कुर्शी चाये वो पंच हो सरपंच हो, पलोक समिती हो जिला परिशद हो जिला परमूख हो, बलोक परमूख हो हर दूसरी कुर्शी मैला के लिए आरक्षित करने का काम किया राशेंड डिपो में जा पुरुस परधान देश हम बोलते हैं महिलाओं के पास 5% इस्सेदारी भी नहीं थी राशेंड डिपो में कानून परधान करकर महिलाओं की इस्सेदारी 33% सुनिश्चित करने का काम किया है और मैं वादा करता हूँ राशेंड डिपो में 33% महिलाओं का समान हम सुनिश्चित करने का काम करें साथियों पिछले दिनों जैपुर से नागवर जा रहा था तो बीच में मैंने देखा फोजियों की बहुत अकैडमी थी और फोजियों को उन अकैडमी में अफसर्वन ने के लिए ट्रेन नहीं किया जाता आम गाउं का युआ ये चाहता है कि मैं सिपाई बरती हो जाओ बीएसेफ में चला जाओं सियार पिएफ में चला जाओं ज्यादा अफसर्व मिले तो राजस्तान पुलीस में चला जाओ साथियों हम एक मुहीम अभी अर्याना में लेकर आगे बढ़ रहे हैं और मैं राजस्तान के लिए भी कहना चाहूंगा ये अपने छोरों को सिपाई बरती करने जोगा मत छोटो अगर बनाना है तो उसको एंडिये में भेजने लाएक अफसर बनाने का काम करो और उसके लिए जिस दिन ताड़ा विधान सबगा खुलेगा साथियों मैं आज कहके जाता हूँ राजस्तान में चार बड़ी ओफिसर ट्रेनिंग इंस्टिट्यूट खोलने का काम करेंगा और इतने छोटे इंस्टिट्यूट ली यह मैं आ रहा था शिखावटी उनिवस्टी है इन उनिवस्टियों जितने बड़े-बड़े कि हमारा बच्चा दस वी के बाद उस अफसर की त्यारी में जुटे और बार्वी करकर जब C.A.D. एक्जाम हो आर्मी का UPSC में वहां कर्नल, मेजर, जर्नल, बिर्गेडियर रिटायर हो ना कि नायब और सिपाई रिटायर हो साथियों इस परिवर्तन में आपका साथ चाहिए मैं एक चीज और कहना चाहूँगा राजस्तान में आदिवासी इलाका भी है के अंदर सरकार को भी मैं जल्द पत्र लिखने वाड़ा हूँ माने परद्धान मंत्री जी से मिलकर भी उन्से आगरे करूँगा की नौर्थ-ीश्ट के भाईयों के लिए, बेहनों के लिए तो नौर्थ-ीस्ट्राइबल बोर्ड बना दिया मरराजस्तान और गुजरात के हमारे जो इस ट्राइबल इलाके के लोग है के अंदर सरकार इस पे भी नीती बनाकर इसका भी इस एरिये का उत्थान कराने के लिए यहाँ पर भी केंदर सरकार के सयोग से ट्राइबल बोर्ड राजस्तान का बनाने का काम करें कि आदिवासी साथियों को उनका अधिकार मिल पाए यूओ का रखवाला दुशें चुटाला जिन्दाबद साथियो आज एक चीज़ जरूर बोलना चाहूंगा हमने अरियाना में किसानों के लिए चार साल में अनेक कदम उठाए और ऐसे कदम है कि आज अरियाना का किसान जो है वो सक्सम भी है और वो मजबूत भी हुआ है आज अरियाना में 13 फसले MSP पे खरीदने का काम हमारी सरकार करती है 19 फसले ऐसी है सबजिया है फल फ्रूट है जिनको हमारी सरकार भावंतर बरपाई योजना में किसान को जो नुकसान होता है वो पैसा देकर उसकी बरपाई करने का काम करती है आज चोधरी देविलाल जी के जनम दिवस्पर अरियाना में जहाँ जीरी की खरीद शुरू ही वहाँ हमने सरकारी तोर पर बाजरे की खरीद शुरू करी और देखो राजिस्तान सरकार के काम कि इस बरद राजिस्तान में सुखा पड़ा तो गिरदावरी भी आज तक नहीं कराई राजिस्तान के अंदर आज तक बाजरे की सरकारी खरीद भी शुरू कराने का काम नहीं किया साथियों जब आपकी इस्सदारी होगी तो हर्याडा की तरज पर राजर्स्तान की फसलों को भी हम MSP पर खरीदने का काम करेंगे किसानों का रखवारा दुशेル चुटाला जिन्दाबाब साथियों की परचाई दुशें चुटाला जिन्दाबाब साथियों एक चीज में बड़ी खुशी के साथ इस मन्द से आपको कह सकता हूँ अर्याडा में हमने ऐसा सिस्टम बनाया है किसान के लिए कि किसान अपनी फसल मंडी में बेच के आता है और मात्र दो दिन के अंदर उसका पज़रा पैसा आड़ती के पास नहीं डारेक्ट बैंक ट्रांसफर से किसान के खाते में बेजने का काम करते है अगर उसकी फसल खराब हो जाए तो उसकी फसल का मुआवजे के लिए पटवारी जी के पीछे गूमना नहीं पड़ता साथियो अर्याडा सरकार को मोबाइल के माध्यम से बेज सकता है कि मेरी फसल में शती आगी और शती पूर्ती के माध्यम से उसके खाते में वेरिफिकेशन के बाद तुरंत उसकी शती का पैसा भेजा जाता है और पैसा भी थोड़ा नहीं अर्याडा में कॉंग्रेस की सरकार दो रुपे पांच रुपे दस रुपे दिया करती थी आज हमारी सरकार पंदरा हजार रुपे प्रती एकड देने का काम करती है और मैं ये आज कहके जाता हूँ जिस दिन थारा राज होगा जिस दिन आप लोगों की इस्सेदारी होगी राजस्तान के किसान को भी पंद्रा हजार रुपया प्रती एकड के हिसाब से हम पैसा देने का काम करेंगे साथियो मेरा तो बिंती अगरे अपील आप से है कि गाउ का उत्थान बहुत जुरूरी है मैंने राजस्तान के नेक सेहर अभी घुमे हमने देखा सरकार का मेर फोकस जो है वो है सेहरों में बना दो गाउ को विक्सित करने की बात कोई नहीं करता अर्याना में देखके आओ आज हमारी पंचायतों को षैर की तरज पर हम विक्सित कर रहे है आज हमारे गड़ी नानी तक हम सीमित नहीं हैं आज मांग आती है यह लाइबरेरी बनवा दो कम्निटी सेंटर बनवा दो आज जो हमारे दसदस हजार की अबादी के गाउं थे शहर की तर्ज पर सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट लगाया जा रहा है 50-50-60-60 करोड खर्च कर साथियों गाउं का उत्थान होगा तो देश का उत्थान होगा और इसके अंदर सबसे बड़ा योगदान होगा गाउं उत्थार के लिए राजस्तार उत्थार के लिए तो आज राजस्तान के कोणे कोणे से आए मेरे भुदुर्गों का होगा मैं तो आज आपको केड़ा चाहूंगा कि उस उत्थार के लिए हमें कमर कसनी पड़ेगी और आज विश्वास दिलाना पड़ेगा डॉक्टर एजे सिंग चोटाला जी को कि राजस्तान की जंता अब जेजेपी जेजेपी बोलेगी सत्ता का ताड़ा आपकी चाबी से खोलेगी साथियो आज किसान कैसे विक्सित हो अर्याना का इसराहिल से टाइप है इसराहिल के टेकनोलोजी से कैसे मरुस्तल इलाके में अर्याना के फुरूट उगाया जाए सबजिया उगाई जाए ड़ड़ी के मांग आणा में और अभी नया आपके पडोस सिवाडी के अंदर हमने सेट अप किया है कभी रिष्टदारी में जाने का मौका मिले देख के आओ आज वहाँ पर सुखे इलाके में भी खजूर जेतून कैसे हमारे किनू और छोटी छोटी सबजिया ऐसे उगाई जाए इस पर लेटेस्ट टेक्नॉलोजी किसान को हम देने का काम करते हैं और आज कहना चाहूंगा कि इस क्लस्टर सिस्टम को इस अतियाद्यूनिक टेक्नॉलोजी को हम उसी तरज पर अर्याना में भी जल दिलाने उसी तरज पर राजस्तान में भी जल दिलाने का काम करेंगा किसानों का रखवाला दुश्य चुटाला जिन्दाबाद और एक चीज युवा साथियों के लिए और कहना चाहूंगा दिवेंदर खड़ा है डिसकस फैका करता था इसका एक साथी पीछे जुझडू मिला एशियन गेम्स खेल के आया और सरकार में सब इस्पेक्टर लगावा है उसको देखके मैंने पूछा सरकार पैसे कितने देती है तो कहता है कि राजस्तान सरकार तो मामूली सा रिवाड देती है तो मैं आज कहना चाहूंगा जैसे अरियाडा में हमने खिलाडियों का मान समान बढ़ाया और कोई छोटा नहीं सोना जीतने वड़े को 6 करोड सिल्वर मेडलिस्ट को 4 करोड ब्रॉंज मेडलिस्ट को 2 करोड और रेस में कोई बस सेकिन थर्ड नाय चोथे नमबर पे भी आ जाए तो उसको 50 लाख रुपे का काम हम करते हैं और आज भाईयों वादा करता हूं बेहनों भाईयों से खिलाडियों से कि जिस दिन भी वो त्यापी आपकी ताड़ा खोलेगी उसी तरज पर राजस्तान के खिलाडियों के लिए भी 6 करोड, 4 करोड, 2 करोड और 15 लाख की खिलों उतान के लिए हम योजना लाने का काम करेंगे खिलाडियों का रखवाला दुशे चुटाला जिन्दाबाद साथियों मेरा तो आगरे अपील बिंती आप से आज इतनी है कि उस लुटेरी कॉंग्रेस सरकार को जिस रे 5 साल राजस्तान को बरबाद और लूट खाने का काम किया क्या क्या करते थे हमारे जैपूर के साथ ही बेठे कि हम जैपूर में एक साल में 24 मंजली अस्पताल बना देंगे करोड़े रुपे की ठगी बारी गई और अब तक जैपूर के अंदर दो मंजली अस्पताल बनाने का काम ने की साथियों राजस्तान के अंदर कहाणी दिखाई जाती है कि राजस्तान सिख्षा में बढ़ रहा है साथियों बढ़ नहीं रहा राजस्तान तो इस सिख्षा के विपार में उजड़ रहा है हर चोथे पाचवे दिन अख़वार में अख़वार में नियूज हम पढ़ते हैं कि कोटा के अंदर सोसाइड कर लिया मैं तो इहरान हो गया सिख्कर के अंदर साड़े तीन लाग चातर चातर आए है साथियों मैं आपको ये विश्वास दिला देता हूँ कि राजस्तान के एजुकेशन सिस्टम के उत्थार के लिए भी हम स्पेशली जो आपकी कमिशनरेट है उनको एजुकेशन हब में विक्सित करने का आने वाड़े भविश्वे में काम करेंगे मेरी तो बिंती आगरे आपसे है कि इस युआओ के जोश को इकरतित करकर आगे बढ़ो और जहाँ बिजली की बात है ये तो सिर्फ बाते बाते करने के अफसर रखते है आज रियाणा में जमीन नहीं है खेती बाड़ी बहुत होती है क्योंकि नेरों का सिस्टम विक्सित किया गया साथियों राजस्तान में आने का मौका जब जब मिला चाहे वो उन्मानगड गंगानगर का इलाका हो नागो और बीका नेर का इलाका आज इंद्रा गांदी कनाल के माध्यम से कोई गगर में से लेकर पाणी की विवस्ता बनाई जाती है आज रियाणा में ऐसा हमने विवस्ता बनाई है कि सिर्षा जिले से लेकर मेवाद तक मेंदर गड से लेकर यमना नगर तक कोई हमारा ऐसा इस्सा नहीं बता जो आज सिचाई युक्त ना हो और ये वादा करता हो कि इस नेर के सिस्टम को और बेतर बढ़ा कर कैसे विवस्ता बढ़ाई जाए राजस्तान में उसमेत गती के साथ हम काम कर चारे करेंगя मैं तो अंत में इतना कहना चाहूंगा चलो जवानों आगे बढ़ो तोड़ो अभिस मौन को सत्ता तक पोचा दो किसान का मेरी कोम को तुशे चुटा ले जिन्दापर तुशे चुटा ले आगे बढ़ो सातियो आज में ये राजिस्तान के हमारे जितने साथी मंज पर वैठे है हमारी दोनों महिला नेत्रियों से भी रीटा सिंग्जी से प्रदिवा सिंग्जी से ये मेरे को लगता है किसी को विश्वास नहीं था कि डॉक्टर एजे सिंग टोटाला जी की टीम राजस्तान में कितनी मजबूत है चौजरी देविलाल के विचार राजस्तान की जनता के साथ कितने मजबूती से जुड़ें कितने मजबूत हुए मैं रामनिवास जी तो है एक साथी पुराड़े जनता दल के टाइम के इनने तो देखा है चोधरी देविलाल जी आया करते थे हेलिकॉप्टर उतारा करते थे एक गाउं के छोरे के छबकी देदी और पता चला दो महीने बाद विदायक बन गया मैं तो डॉक्टर जे सिंग चोटारा जी से भी आगरे करूंगा अपनी इस टीम को इसी तरह मजबूती के साथ आगे बढ़ाओ और ये विश्वास रखना मैंने हर वक्त का है 35 से 30 साथियों को हमत्यारी करायरे मैदान में उतारने की और उनकी ताकत कोई बढ़ेगा तो आप जैसा मैंती कारेकरता बढ़ेगा आप जैसा मैंती साथी मैदान में उतर कर डॉक्टर जे सिंग चोटारा जी की स्क्रीम को मजबूती देने का काम करेगा और आज हाथ उठाकर विश्वास दिला दो डॉक्टर आपको दोने हाथ उठाकर विश्वास दिलाने का काम करें अगले दो महीने दिन रात एक करकर कारेकरता मिदान में उतरेंगे जोश के साथ पार्टी संग्ठन को और इस चापी को घरगर तक पुचाड़े का काम करेंगे और ये मैं विश्वास के साथ कहता हूँ कि आप मैंनत कर देो ये मेरी गारेंटी मेरा वादा आप से है कि आपकी मैंनत को बेशबल नहीं होने देंगे आपकी मैंनत से ही राजस्तान विधान सबा का ताड़ा खोलेगी डॉक्टर जे सिंग चोटाला की जन्नायक जन्ता पार्टी की हचाबी आप सब का मैं अभार पकट करता हूँ खास तोर पर सारी राजस्तान की टीम का जिनने इतने जोस और उत्सा के साथ आज हमारा यहां स्वागत किया मैं सीला वियान जी की शिरिमती नहना चोटाला जी का खास तोर पर अभार पकट करूँगा कि उनकी महिला सक्ति ये महिला टीम जिस संख्या में राजस्तान की दरापर आई है आज की ये रेली, रिकोर्ड तोर रेली इसले बढ़ पाई कि इस महिला सक्ति का आज बहुत बड़ा योगदान है मैं तो साथियों अब आर पकट करूँगा एक-एक युवा का जो आज अपनी सक्ति को जोस को आज दर्शाने आया है और मैं पत्तरकार साथियों को अब आभार पकट करते वे उन से आगरे करूँगा साथियों, बहुत से लोग कहते हैं कि युवाओं में होसला कम हो गया बहुत से लोग कहते हैं कि जन्ना एक जन्ता पार्टी का जोस कम हो गया